Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो ये है Oppo Enco Air 3 Pro earbuds और ये एक ऐसा ईयरबड्स है जिसकी हर कोई तारीफ़ कर रहा है। मतलब जिन यूट्यूबरों को ये Review यूनिट मिला था वो भी तारीफ़ कर रहे हैं और जिन्होंने अपने पैसे से परचेस करके वीडियो बनाया है वो भी तारीफ़ कर रहे हैं। तो भाई इसको लेना तो बनता था और इसीलिए मैंने इसके लिए पाँच हज़ार रुपये अपने इन्वेस्ट कर दिए ताकि इसका एक्सपीरियंस जान सकूँ कि ये कैसा डिवाइस है। और इसको यूज़ करते हुए लगभग एक हफ्ते हो रहे हैं और एक बात तो माननी पड़ेगी, इसकी साउंड क्वालिटी बिल्कुल अमेजिंग है। बाकी इसमें कुछ कमी भी है और एक बहुत ही बड़ा बग है जो कि काफ़ी वियर्ड है। तो सब कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में। वीडियो पूरी देखें, पसंद है तो लाइक करें और इन्फॉर्मेटिव लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है। और आप लोगों को पता है कि अभी व्यूज़ काफ़ी कम आ रहे हैं और यूट्यूब का एल्गोरिदम कैसा है वो तो समझ के बाहर है, तो प्लीज़ सपोर्ट करें अपने भाई को। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर इस तरह का बॉक्स दिया गया है और बॉक्स काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है। यहाँ पर डिज़ाइन बनी हुई मिल जाती है और high res audio L DAC का सपोर्ट मिलने वाला है। और बैक में काफ़ी सारे फीचर्स को मेंशन किया गया है, जैसे कि इसमें बैम्बू फाइबर डायफ्राम यूज़ किया गया है। उसके बाद 49 डीबी नॉइस कैंसिलेशन मिलने वाला है, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट, उसके बाद L DAC, high res audio, dual device connection और इसमें लो लेटेंसी मिलने वाली है विथ ब्लूटूथ 5.3। तो बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पर केस रखा हुआ मिल जाता है जिसको निकालते हैं और फिलहाल रखते हैं साइड में। उसके बाद यहाँ पर एक और बॉक्स मिल जाता है जिसमें आपको कुछ स्टिकर्स मिल जाते हैं। उसके बाद यूज़र मैनुअल और इसी में आपको वारंटी कार्ड मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपको पूरी जानकारी लिखी हुई मिल जाती है जिसको आप लोग पढ़ सकते हैं। बाकी वीडियो पूरी देखेंगे तो पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी। उसके बाद एक टाइप सी केबल दी गई है जिससे आप इसको चार्ज कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको दो पेयर ईयर टिप्स मिल जाती है जो कि आप अपने कान के साइज़ के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें बॉक्स में दी गई हैं। बाकी अब आते हैं केस की तरफ और देख सकते हैं भाई केस की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। और यहाँ पर लीड में आपको दो लेयर मिलती है। ऊपर साइड में हल्का सा ट्रांसपेरेंट है और हल्का सा आपको क्लाउडी इफेक्ट मिलता है। बाकी नीचे आपको इस तरह की ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है। तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है और इस तरह की आपको ओवल शेप डिज़ाइन मिल जाती है। बाकी साइज़ भी बहुत बड़ा नहीं है तो आसानी से पॉकेट में रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ओप्पो की ब्रांडिंग है। बाकी यहाँ पर इंडिकेटर लाइट मिल जाती है और यहाँ पर टाइप सी पोर्ट दिया गया है। अब लिड को ओपन करते हैं तो इस तरह से बड्स रखे हुए मिल जाते हैं। और बड्स की बात करें तो भाई काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहे हैं और इसमें भी आपको ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है। बाकी यहाँ पर प्रॉपर आर और एल लिखा हुआ मिलता है जो कि भाई प्रिंट नहीं है बल्कि इनग्रेव है। तो यहाँ पर आपको कटआउट मिलता है और बड्स की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। अब एक बार इसके हिंज को चेक कर लेते हैं तो भाई बिल्कुल स्ट्रॉन्ग है और देख सकते हैं काफ़ी मस्त आवाज़ आ रही है। बाकी मैग्नेट की बात करें तो वो तो मिलना ही है और देख सकते हैं मैंने उसको उल्टा कर दिया है और बड्स गिरते नहीं है। तो बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन बिल्कुल ज़बरदस्त है इसकी। अब इसकी फिटिंग एंड कंफर्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको इस तरह की इन ईयर डिज़ाइन मिल जाती है। तो फिटिंग काफ़ी बढ़िया है और प्रॉपर तरीके से कानों में फिट हो जाता है और आप जितना भी हेड को हिलाएंगे गिरने वाला नहीं है। बाकी कंफर्ट की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और काफ़ी लाइट वेट है। वैसे ये एक सब्जेक्टिव चीज़ है क्योंकि सभी के कानों का शेप अलग अलग होता है और साइज़ अलग अलग होता है और मुझे ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगा।
उसके साथ ही यहाँ पर आपको ईयर डिटेक्शन सेंसर भी दिया गया है, तो अगर ये आपके कानों से गिरता है या फिर निकालते हैं तो म्यूजिक बंद हो जाएगी। तो ये फीचर भी यहाँ पर दिया गया है। और सबसे अच्छी बात, इसमें I P fifty five की रेटिंग मिल जाती है, तो ये वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंट है। तो हल्की फुल्की बारिश में या फिर धूल मिट्टी में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं और ये ख़राब नहीं होंगे। रही बात कनेक्टिविटी की, तो इसकी कनेक्टिविटी सुपर फास्ट है क्योंकि इसमें ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट दिया गया है और इसमें गूगल फास्ट पेयरिंग का फीचर भी दिया गया है। तो आप जैसे ही लीड को ओपन करेंगे आपके फ़ोन में पॉपअप आ जाएगा और आसानी से आप इसको पेयर कर सकते हैं। और दोबारा पेयर करने के लिए बस लीड को ओपन करना है और ये तुरंत पेयर हो जाएगा। उसके साथ इसमें डुअल डिवाइस कनेक्टिविटी का फीचर दिया गया है, तो आप एक ही टाइम में दो डिवाइस के साथ इसको पेयर कर सकते हैं। तो ये फीचर मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और मेरे पास दो फ़ोन है, एक तो है आईफोन, दूसरा है एंड्रॉयड फ़ोन, और मैंने दोनों के साथ इसको पेयर कर दिया है और ये अच्छे से वर्क कर रहा है। बट एक बहुत ही बड़ा बग है जो कि मैं आगे आप लोगों को बताने वाला हूँ। बात करें इसकी बैटरी की, तो यहाँ पर आपको टोटल थर्टी आवर्स का प्लेबैक टाइम मिलने वाला है, जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग नहीं है क्योंकि 2000 के अंदर में जो बड्स आते हैं उनमें आपको 40 घंटे का, 50 घंटे का प्लेबैक टाइम मिल जाता है। तो बैटरी बैकअप इसका डिसेंट आपको मिलने वाला है। हालांकि मैंने इसको एक हफ्ते से यूज़ किया है और अभी तक मैंने इसको एक बार भी चार्ज नहीं किया है। और अगर आप ANC को ऑन रखते हैं तो वहाँ पर आपको और भी कम बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा इसमें। और बड्स की बात करें तो वहाँ पर आपको 5 से 6 घंटे का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा, जो कि ठीक ठाक है। और चार्जिंग की बात करें तो बड्स को चार्ज होने में 90 मिनट्स लगने वाले हैं, जबकि केस को फुल चार्ज होने में 2 घंटे लगने वाले हैं। और इसमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है, तो अगर आप इसको 10 मिनट चार्ज करते हैं आपको 2 घंटे का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा, जो कि अच्छी बात है। तो इसका बैटरी बैकअप अच्छा है बट बहुत अमेजिंग नहीं है। बाकी अब बात करते हैं इसकी साउंड क्वालिटी की, जो कि भाई इसकी मेन यूएसपी है, क्योंकि यहाँ पर 12.4 mm का डायनेमिक ड्राइवर मिल जाता है और इसमें बैम्बू फाइबर डायफ्राम दिया गया है, जो कि जनरली बर्ड्स में प्लास्टिक का होता है। अब इसमें बैम्बू का क्यों दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर आपको नेचुरल साउंड मिलेगा और इससे रिलायबिलिटी बढ़ जाती है। उसके साथ ही यहाँ पर AAC और LDAC codec high res audio का सपोर्ट दिया गया है। और जिन लोगों को LDAC कोडेक के बारे में नहीं पता है तो ये AAC से भी ऊपर होता है और यहाँ पर आपको 990 के बी पी एस तक का साउंड मिल जाता है। तो इसकी साउंड क्वालिटी बिल्कुल तगड़ी है और फ्लैगशिप लेवल की है। चाहे बेस की बात करें, बेस काफ़ी थम्पिंग और काफ़ी डीप बेस मिलती है। बाकी वोकल्स काफ़ी क्लियर हैं और ट्रेबल काफ़ी शार्प मिलते हैं। और इसका इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन काफ़ी बढ़िया है, तो आपको एक एक चीज़ बारीकी से सुनाई देगी। बाकी फुल वॉल्यूम पर भी यहाँ पर आपको जीरो डिस्टॉर्शन मिलता है। तो साउंड क्वालिटी बिल्कुल एक नंबर है, कोई भी मुकाबला नहीं है। और 2000 के अंदर में जितने भी बड्स आते हैं उनकी साउंड क्वालिटी सब इसको कंपेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा ऊपर है उनसे। साथ ही साथ इसमें एक और काफ़ी बड़ा फीचर मिल जाता है जो कि है ANC मोड, और इसमें अप टू 49 डीबी तक का आपको ANC दिया गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। और ANC ऑन करने के बाद आपके आसपास में जितना भी नॉइज़ है वो ये काफ़ी हद तक कम कर देता है, और जैसे कि फ़ैन की आवाज़ है, वॉशिंग मशीन की आवाज़ है, वो ये बिल्कुल ख़त्म कर देता है। बाकी जो ह्यूमन की आवाज़ है या फिर जानवर की आवाज़ है वो आपको हल्की फुल्की सुनाई देगी। वैसे बता दूं, जो बजट में ANC वाले बड्स आते हैं उनके ANC को आप इससे कंपेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा नॉइस कैंसिलेशन मिल जाता है। और 5000 के अंदर में इसका ANC बिल्कुल बेस्ट है और मुझे काफ़ी पसंद आया। उसके अलावा इसमें ट्रांसपेरेंसी मोड भी दिया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है और आपके सराउंडिंग में जितना भी नॉइज़ है वो आप बड्स के थ्रू सुन सकते हैं।
और ये मुझे काफ़ी यूज़फुल लगा ड्राइविंग के समय, कि कोई अगर पीछे से हॉर्न दे रहा है तो आप आसानी से सुन सकते हैं इसको, और ये भी मुझे काफ़ी पसंद आया। उसके अलावा इसमें नॉर्मल मोड भी दिया गया है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसके बड्स पे टच सेंसर भी दिया गया है जिससे आप म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं और भी कई सारी चीज़ें कर सकते हैं। बट ये मुझे उतना पसंद नहीं आया और कई बार लैग कर जाता है और वर्क नहीं करता है। हालांकि ये दिक्कत मेरी यूनिट के साथ है या फिर सभी में, वो तो मुझे नहीं पता। बट इसके पहले मैंने ओप्पो का एनको बड्स टू यूज़ किया था तो ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा था और इसका टच सेंसर काफ़ी मस्त था, बट इसका उतना अच्छे से वर्क नहीं करता है और ये दिक्कत मुझे देखने को मिली इसमें। हालांकि इसके टच कंट्रोल को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं क्योंकि इसमें ऐप का सपोर्ट दिया गया है और कई सारी चीज़ें आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और ऐप का नाम है मेलोडी। बाकी ऐप को ओपन करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले बैटरी इंडिकेटर दिख जाता है, जैसे कि लेफ्ट और राइट में हंड्रेड परसेंट है और केस में है थर्टी परसेंट। उसके बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, नॉइस कैंसिलेशन, उसके बाद ऑफ और ट्रांसपेरेंसी, जहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। आप बड्स के थ्रू भी कंट्रोल कर सकते हैं और ऐप से भी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। बाकी एक बार इसको पहन लेते हैं क्योंकि यहाँ पर पहनने के बाद काफ़ी सारे ऑप्शन खुल जाते हैं। तो यहाँ पर नॉइस कैंसिलेशन ऑन करते हैं तो यहाँ पर एक और ऑप्शन खुल जाता है। इसमें जाएंगे तो यहाँ पर स्मार्ट, मैक्स, मॉडरेट, माइल्ड, तो आप लोगों को जो भी चूज़ करना है कर सकते हैं। बाकी मैंने मैक्स पे चूज़ किया हुआ है क्योंकि ये काफ़ी हद तक साउंड को ब्लॉक कर देता है। उसके बाद यहाँ पर पर्सनलाइज्ड नॉइस कैंसिलेशन का फीचर दिया गया है जो कि ए आई बेस्ड है और ये आपके आसपास में जितना भी शोर है उसको डिटेक्ट करेगा, उसके हिसाब से नॉइस को कैंसिल करेगा, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एनको मास्टर ई क्यू में जाएंगे तो यहाँ पर ओरिजिनल साउंड, उसके बाद बेस बूस्ट और नेचुरल इंस्पिरेशन का ऑप्शन दिया गया है। तो मैंने बेस बूस्ट पर रखा हुआ है क्योंकि मुझे बेस पसंद है। उसके बाद यहाँ पर गोल्डन साउंड का ऑप्शन दिया गया है जिसमें आप जाएंगे तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं, जैसे कि कनाल स्कैन हो गया, उसके बाद हेयरिंग टेस्ट। तो यहाँ पर कंटिन्यू पे जाएंगे तो ये सबसे पहले स्कैन करेगा और आपके कानों में हल्की सी एक आवाज़ आएगी। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर बीप की आवाज़ आएगी और जब तक आपको बीप की आवाज़ बिल्कुल भी सुनाई ना दे उसके बाद नेक्स्ट करना है। तो इस तरह से आप सेट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है, बट ये मुझे उतना इफेक्टिव नहीं लगा। उसके बाद यहाँ पर ओप्पो अलाइव ऑडियो का फीचर दिया गया है, तो अगर आप इसको ऑन करते हैं तो आपको थोड़ा सा सराउंडिंग इफेक्ट मिलेगा जो कि ठीक है, बट मुझे उतना पसंद नहीं आया, तो इसको ऑफ ही कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर गेम मोड को ऑन ऑफ कर सकते हैं और यहाँ पर डुअल कनेक्शन को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, हालांकि मैंने अभी ऑन किया हुआ है। उसके बाद ईयरबड फिट टेस्ट में जाएंगे तो यहाँ सब देख सकते हैं कि आपने बड्स को सही से पहना हुआ है या नहीं। बाकी अब चलते हैं ईयरबड्स कंट्रोल्स में, तो यहाँ से आप बड्स को कंट्रोल कर सकते हैं। इसका जो टच सेंसर है उसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर लेफ्ट वाला है और यहाँ पर है राइट वाला, तो इस तरह से आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। बाकी लास्ट में अबाउट का ऑप्शन दिया गया है। तो आपको ऐप में काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि भाई मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। बाकी अब बात करते हैं इसकी कॉलिंग की। तो मैंने इसमें काफ़ी सारे कॉल अटेंड किए और ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा था। मेरी भी आवाज़ काफ़ी अच्छे से जा रही थी और सामने वाले की भी काफ़ी अच्छे से आ रही थी। बाकी इसका माइक का टेस्ट आप लोगों को सुना देता हूँ। तो अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं वो मेरे कैमरे की माइक से रिकॉर्ड हो रही है।
और अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं वो इस बड्स के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है। तो जब आप कॉल पर बात करेंगे तो सामने वाले को कुछ इस तरह की आवाज़ सुनाई देगी। हेलो 1 2 3 चेक, इस तरह की आपको ऑडियो क्वालिटी मिलने वाली है इसके माइक्रोफोन से। बाकी इसके माइक्रोफोन की क्वालिटी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और यहाँ पर आपको इस तरह की Oppo Enco Air 3 Pro में ऑडियो क्वालिटी मिलने वाली है। तो इसका कॉलिंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा रहा। और गेमिंग की बात रह गई है तो इसमें 47 एम एस की अल्ट्रा लो लेटेंसी मिल जाती है, तो इस पर आप हाई एंड गेमिंग कर सकते हैं। और मैंने इसमें सी ओ डी प्ले किया तो यहाँ पर जो आवाज़ है वो काफ़ी अच्छे से आ रही थी और कोई भी डिले नहीं था। बाकी यहाँ पर मैं आप लोगों को सैंपल दिखा देता हूँ। तो आई थिंक मैंने सब कुछ आप लोगों को बता दिया है। बाकी अब बात करते हैं उस बग की जो कि काफ़ी ज़्यादा वियर्ड है। और जब आप इस बड्स को दो डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं तो कॉल आने पर कॉल कट हो जाती है ऑटोमेटिक। और ये चीज़ मैंने नोटिस करी है इसमें। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पिक्सल और आईफोन के साथ इसको कनेक्ट किया हुआ है और जब कॉल करते हैं पिक्सल पे तो फ़ोन कट जाता है। और कई बार तो ऐसा होता है कि रिंग भी नहीं बजती है और फ़ोन कट जाता है और बस मिस्ड कॉल की नोटिफिकेशन आ जाती है। तो ये काफ़ी वियर्ड लगा मुझे। हालांकि इसमें फर्मवेयर अपडेट्स आते रहते हैं और ये फिक्स हो जाएगा, बट अभी काफ़ी दिक्कत वाली बात है। तो अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इसको लेना चाहिए या नहीं। और इसका प्राइस है 5000 और कोई भी डिस्काउंट नहीं है। तो भाई 5000 में यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी मिलती है काफ़ी अमेजिंग मिलती है। उसके अलावा साउंड क्वालिटी बिल्कुल अमेजिंग है, कोई भी मुकाबला नहीं है। उसके अलावा इसका ANC भी काफ़ी इफेक्टिव है और मज़ा यूज़ करके। उसके बाद बैटरी बैकअप यहाँ पर आपको डिसेंट सा मिल जाता है। और कमी की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी बड़ा बग है जो कि अभी मैंने आप लोगों को बताया, और हो सकता है अपडेट के साथ ये फिक्स हो जाए। बाकी अभी तो काफ़ी दिक्कत वाली बात है। तो अगर आप लोगों को लेना है तो ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा डिवाइस है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ये फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। बाकी बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी वीडियो देखने के लिए। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।